सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और एक घंटा वाला बटम जरूर दबाईए जिससे आप मेरे आने वाले नई वीडियो को देख सकें हाई दोस्तो कैसे आप लो तो दोस्तो फिर से मैं आपके मोबाईल की सेफटी के लिए बहुत ही बेहतरी इन अप्लीकेशन लेके आया हूँ जिया दोस्तों आपने सही सुना अगर आपके mobile में ये application रहता है तो आपका mobile safe रहेगा शुरच्चित रहेगा आपके mobile को कोई भी छेड़ नहीं पाएगा तो चलिए सबसे पहले मैं आपको इसके बारे मैं थोड़ा बता देता हूं उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आप पीस ले लेंगे लेकिन जैसे ही अलड़का आपको mobile पाता है आपको mobile में छेड़ खाने करने रखता है आपके mobile का lock खोलने की कोशिच करेगा अगर आपने pattern लगाया है तो भी अगर आपने pin लगाया है तो भी और दोस्तों कभी-कभी ऐसा होता है कि ज्यादा pattern ट्राई करने से हमारा password crack हो जाता है और उसके बाद अगर आप सही भी password डालेंगे तो accept नहीं करेगा और फिर आपको last में computer से software मरावना पड़ेगा और दोस्तों कभी-कभी ऐसा होता है कि हम अपने mobile को घर पे charging में लगा के कहीं पे चले जाते हैं उसके बाद जो हमारे घर के बच्चे हो जिससे आप इन सारी problem का हल कर सकेंगे तो चलिए दोस्तों वीडियो सुरू करते हैं लेकिन दोस्तों वीडियो सुरू करने हैं पहले आपसे मेरी एक छोटी सी request है अगर अभी तक आपने वीडियो को like नहीं किया तो like कर दीजिए अगर वीडियो देखने बाद आपको इसको install कर लेना है अगर आप इसको install नहीं कर पाते हैं तो इसका लिंक अपने वीडियो के description में दे दूँगा आप जाके वहां से इसको install कर सकते हैं तो चलिए मैं इसको open कर लेता हूँ open करने के बाद दोस्तो आपको allow करने के लिए बोलेगा तो आप इसको allow कर दीजिए उसके बाद आपको यहाँ पे काफसर मिल जाएगा start का तो आपको इसपे click कर देना है तो आप देख सकते हैं कि automatic कर गया अब दोस्तो आपको यहाँ पे काइकन मिल जाएगा आँक की तरह आप देख सकते हैं तो आपको simply इसपे touch कर देना है अब दोस्तो आप देख सकते हैं कि mobile पे पूरा black black हो गया है अब अगर आप कुछ भी करते हैं तो काम नहीं करेगा चाहे आप switch आली बटन ट्राइगा चाहे आप home आली बटन ट्राइग करे कुछ भी नहीं होने वाला अगर अच्छा लगा तो like कीजिए share कीजिए अगर आपको मेरा चैनल पसंद आता है तो आप इसको subscribe कीजिए तो ठीक दोस्तो मिलते हैं next वीडियो में